हलो वीवस, डेली हेल टिप्स में आपका स्वागत है दोस्तों आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे बता हुए टिप्स आपको तुरंग मिल जाए और साथ ही बेल आइकॉन को क्लिक करें हमारी लेकेस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों आपको बताऊंगी हरी पतेदार प्यास के फाइदे दोस्तों हरे पतेदार प्यास के फाइदों की बात करें तो ये हमारे स्वास्त के लिए काफी ही लाधायक है इसे सलाद या फिर सबजी दोनों प्रकार से सेवन में लाया चाता है ये एक लोगप्री सबजी है जो की सपेद, पीली और लाल खिस्मों में पैदा होती है इसमें सर्फर की अधिता होने के कारण ये सिहत के लिए फायर्देमन मानी जाती है इसमें विटामिन A, विटामिन C, विटामिन B2, विटामिन K, कॉपर, मेगनीशियम, क्रोमियम, पॉस्परस, मैंगनीज और फाइबर उच मात्रा में होते हैं हरे प्यास के उच गुनकारी पौश्टिक तत्व के कारण ये स्वस्त के लिए काफी ही लाधायक होती है तो चलिए जानते हैं हरे प्यास के उचिद गुन एवं स्वस्तिलाब स्प्रिंग प्यास के लाभ पाचन समस्या में दोस्तों हरा प्यास पाचन सम्बंदी समस्याओं के निवारन में फार्दिमन है हरा प्यास दस्ट और अन्यपेट सम्मंदी समस्याओं के समाधान के लिए एक शक्तिशाली प्राकुरूतिक उपाय है इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो कि हमारे पाचन तंत्र को अच्छी तरहा काम करने में मदद करता है और साथ ही हमानी भूख में सुधार करता है दोस्तों हरा प्यास मेटाबॉलिजम को नियंद्रिद करता है और माक्रो न्यूट्रियन्स को बनाए रखता है दोस्तों रिदे को बनाए बहतर हरा प्यास रिदे स्वास्थ के लिए बहुत ही बहतरी होता है इसमें मौझूद एंटी ओफिडेंट हमारे डिने को नुकसान पहुंचने से रोकते हैं इसमें पाया जाने वाला विटामीन C ब्लड प्रेशर को नियंद्रित करने का काम करता है जिससे की दिल से जुड़ी बीमार्या होने का खत्रा कुछ कम हो जाता है इसके नियमित उप्योग करने से रिदर्य नमनी योगों का खत्रा कम हो जाता है दमा में रहा दिलाता है जिन ब्यक्तियों को आस्थमा की समस्या हो उनके लिए हरे प्यास का सेवन करना बहुत ही लादकारी होता है क्योंकि हरे प्यास में पौश्टिक तत्व होते हैं जो कि दमा की समस्या को दूर करते हैं और फिफ़रों के डिये भी लाधायक होते हैं सर्दी और फ्लू से लड़ता है स्प्रिंग ओनियन दोस्तों हरी प्यास के सेवन से शरीर में सर्दी और फ्लू से लगने के लिए अंटी बैक्टिरियल गुन उत्पन होते हैं अंटी बैक्टिरियल गुन से पाचन क्रिया भी ठीक हो जाती है आंखों के लिए बहतर विटामीन एक ये प्रचूर मात्रा होने के कारण हरा प्यास आंखों की रोशनी बढ़ाने और आंखों की किसी भी प्रकार के समस्या से निजात दिलाता है ये आंखों के चारों और पढ़ने वाली जुरियों का भी सफाया करता है दोस्तों ये हमारे जुडियों को कम करता है स्प्रिंग ओनियन के सेवन से शरीर और चेहरे पर पढ़ने वाली जुडिया यानि की प्रिंकल भी खतम हो जाते हैं तो दोस्तों बस आज से ही इसका सेवन स्टार्ट कर दें और इसके स्वासी वदक लाब का लुपत उठाएं फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कीचे और साथ ये इस वीडियो को अपने फामिली और फ्रेंड्स में शियर भी कीचे डियाविटीस कंट्रोल करता है हरा प्याज हरा प्याज में क्रोमियम की मात्रा बहुत होती है जो की बलड में शुगर के लेवल को कंट्रोल करती है साथ ये ग्लुकोस टॉलरेंस को भी सुधाता है जिससे की डियाविटीस कंट्रोल में रहता है हरे प्यास के फाइदे गाटिया और आस्थमा में दोस्तों हरे प्यास में एंटी इंफ्लमेटरी और एंटी थिस्टामाइन गुन मौजूद होते हैं इस कारण हरे प्यास के उप्योग से गाटिया और आस्थमा जैसे समस्थियाओं में आरा मिलता है spring onion बनाए हड्यों को मजबूत दोस्तों हरे पियाज में vitamin C और vitamin K पाया जाता है जो कि हमारी हड्यों के विकास और उन्हें मजबूत बनाए रखने के लिए महत्वपून होता है तो दोस्तों आपने जान लिए है हरे पत्तेदार पियाज के फायदे आपको और भी health related tips चाहिए तो आप हमारे website mydailyhealthtips.in पर विजिट करिए website की link वीडियो के description में दी जा रही है